नमस्कार विद्ध्यार्थी मित्रों, ओन्लान शिक्षर्णी एंदर आपसव विद्ध्यार्थी मित्रोंनू स्वागत्चि मित्रों, आजे हापडे तोरण दस विशय गुजराती नी अंदर प्रक्रण तीर वतन थी विदाय थता एकाव्यो शरू करवात अराप जैरिया चिये मित्रों, वतन थी विदाय थता एकाव्यो शे एना कविनू नाम चे जैन्त पाठक कविनू नाम वतन थी विदाय थता कविनू नाम जैन्त पाठक साहित्य प्रकार सोनेट साहित्य प्रकार शूँ छे तो के सोनेट साहित्य प्रकार सोनेट तो मित्रों आजे काविय थी एनी अंदर वतन थी विदाय थता सोनेट मा एक कविये वतन थी छुटा पड़वानी वेदनाने वाचा आपी छे आम तो तिवो काम धन्दा माटे ये पोतानु वतन छोड़ी औन शहेरमा स्थाई थया अले काई में वस्वार्ट करियो परन्तु वतनने तिवो भुल्या न थी वर्षो पशी पोतान वतनमा गईला कवीने विदायलेवाने गड़ी विदायलेवानो समयावी पडेच्छे अन मानवी ने छोड़ता दूख थाई चे वेची दिदेलू धोर पण पोतानु घर जंकतु होय तो मानस पण पोताना वतनने जंके चे ने वली गईलू वही गईलू पाणी ए पाच्छु न आविये तिवोच विती गईला समयनु चे गामनो कुत्रो पण वतनने हद छोड़तो नथी आ एक स्वाभाविक क्रम चे जयनु कविये अही आलेखन करियू चे काविये ना अन्ते कविने प्रहम थाई चे के रिशायला बालकने मा पाच्छु बोलावती होय एम मने मारी मा बोलावे चे आप ब्रहम चे पन हकीकत न थी आवी ब्रहमनामा राजता कविये पोताना वतनने विदायने कार्णे अनुभवाती व्यथाने रदैस परशी रिते अहीं रजु करी चे तो मित्रों हवे आपड़े आ काव्यनी समझूती जुईये वतन्थी विदाय थता कवि जयन्त पाठक येमना जन्म वीश्ट दस उगणी सोने विश्णी अंदर थाईलोच्छे अन अवसाद एक त्रण बे अजार त्रणमा थाईलोच्छे जयन्त इमतलाल पाठक न जन्म गोड जिल्ल पंच महालमा थयो हतो तेमने दाहोद अने सुरतनी कॉलेजमा अध्यापक तरीके कामगीरी करी हती मर्मर, संकेत, विश्मय, मुरुगिया अनूने वगेरे तेमना कविताना संग्र होचे क्षणों मा जिवूँचू तेमनी समग्र कवितानों ग्रन्थ चे वनांचल तेमनी नोद पात्र स्मरण कथा चे आधुनिक कविताना प्रवार, आलूक, भावित्री, कीम अपिद्रव्यम एमना विवेचन ग्रन्थ होचे तेमने रणजित्राम, सुवर्ण चंद्रक, गुजरा साहित्य अकादमी, गांधिनगर और साहित्य अकादमी दिल्ली नो एवण प्राप्त थयलो चे तो मित्रो कविनी माहीती जुए कि जयन्त पाठक छे एनो जन्म बेर, 20, 10, 2020 नियंदर थयलो चे अने नुम रुथ्यू 1,3,2,3 नियंद जयन्त पाठक नो पुरुणाम, जयन्त इम्मतलाल पाठक मित्रो आपड पूरा नाम याद राखवाना अने ये पंचमाल जिल्लानु गोड गाम ये गोड गाम ने अंदर थेलो होतो चैन्त पाठके दाहोद अने सुरतने कॉलेज ने अंदर अध्यापक तरीके कामगिरी करी अलेके शिक्षक तरीके ने कामगिरी करीली छे मर्मर, संकेत, विश्मय, मरुगया, अनुनई वगिरे त्यमना कविताना संग्र होचे क्षणों मा जिवून चुन ये त्यमनी समग्र कविताना ग्रंत होचे मिदो जहिंद पाठक ना कृतियो ना नाम जणावो तो क्या मर्मर संकेत विश्मै अनुनै मुरुगिया थ्वगिरे क्षणों मा जिवुँँचु यहमनो कविता नो ग्रंथ छे वनांचल नाम नीजे कृति छे यह तेमनी नोध पात्र स्मरणी कथा छे आधोनिक कविता प्रवा, आलोक, भावयित्त्री, कीम अपिद्रवियम एमना विवेचन ग्रंथो छे चैंत पाठक ने रनजीत्राम सुवर्ण चंद्रक गुजरा साहित्य अकादमी गाधीनगर्द्वारा एवड मलेरो छे अने साहित्य अकादमी दिल्ली यह बे एवड प्राप्त थायेला छे त्यारबद्मित्रो कावियनी सम्झूती जोईए वर्षो पशी वतनमा गयेला कावियनायकने वतन्थी विदाय थवानु होईचे अने त्यारे अनुभवईती पिडा आ सानेत्मा व्यक्त थायेचे गणावर्षो पशी जे वन, जन, खेतर, कोतर, डुंगर, नदी, नाला मलिया हता यहमने छोडवाने क्षण आवी गईचे जे हम ढोर वेचाय गया पशी पोताना मोल घरने जनकतु होई यहम कवी पोताना मोल परिवेश्णे जेंख्या करेचे पग उपरता न थी जेम वही गयलो पाणी पाचु आवतो न थी यहम वही गयलो समय पन पाचो आवतो न थी एक कुत्रो पन थोडी वार पाचल पाचल आवीने एनी हद पूरी थता पाचो वडी जाये छे, ए स्वाभाविक्ता भरियू आलेखन थयूंचे, अन्ते काविय नायकने ब्रह्म थाये छे कि जहम बालक रिसाये, अने एनी मा एने पाचु बोलावती होई, एम मने मारी मा बोलावे छे, पण आ मात्र ब्रह्म थे, हकिकत नहीं, आम वतन विच्छेदने कारणे अनुभवाती करुणता खुब सुन्दर रिते कविया स्वनेट मा मुकी आपेली थे, तो मित्रों हवे आपडे कावियनी सम्जूती जोईे, वतन थी विदाई थता, ए मुक्यू वन, ए मुक्या जहन, गणे वर्षिय मल्याजे क्षण, मुक्या डुंगरने नदी, वतन नाए कोतरो खेतर, आखोबे रही भालती, वली वली पाची, विडियू ए घर, वेचाई गयू ठोर जेम तलखे कोठार, छोड़ियू दन। तो मित्रों समझे, ए मुक्यू वन, जहन एकले मानसो, जहन एकले शुँ मानस, जहन एकले के मानस, क्षण, क्षण एकले के घडी, थोड़ो गणो समय, क्षण एकले के समय, वली वली पाची, एकले के वारम वार, पाच्चू भिडियू, भिडियू एकले बंध थायेलू, भिडियू एकले के बंध करेलू, वेचाई गयू ठोर जेम तलखे कोठार, कोठारेट लेके मित्रो ढोर्ने बांधवानी जेग्या, कोठारेट लेके ढोर्ने बांधवानी जेग्या, तो मित्रो अपंक्ति हो समझी लिए, कभी यहां समझावेचे, कि ए मुक्यू वन, ए मुक्या जन गणा वर्षे मल्यो जेक्षा, गणा वर्षे पशी, जे खड़िये, वन, जन एकले मांसू, डुंगर, नदी, खेतर, कोतर, जोवा मल्या, मुक्या डुंगर ने नदी वतने कोतरो खेतर, ला बन्य पंक्तिनो अर्थ, कि गणा वर्षे पशी जे गड़िये, वन, जन, डुंगर, नदी, खेतर, कोतर, जोवा मल्या, ये बधाने वतन्थी विदाय थता छोडवा पड़िया, मुक्यू अटले छोड़ूं, ए मुक्य वन, ए मुक्या जन, गणा वर्षे मल्यो जे ख्षन, मुक्या डुंगर ने नदी वतन ना एकोतरो खेतर, ला कवी पोताना वतन्येंदर आवे चे, कामर दंदे, शेर नेंदर कमावा गय लाचे, पन वेकेशन मा आवे लाचे, पन फरी पासर जवानों वतन्थी चुटा प जहन एकले मान सोपनता, डुंगरावो हता, नदी वता, खेतरो हता, कोतरो हता, आ बधी जवस्तु ए लेखकने पोताना वतन्थी विदाय थता, ए चुटवा पडिया चे, तो लेखकने ए वातनु दूख चे, त्यार बांदी बंगने, आखो बे रही भारती वली-वली पा ये पाची, वली-वली ने बंध खरने जोई रही चे, आखो बे रही भारती वली-वली पाचु बिल्युगर, बिल्युगर अटले बंध थैलुगर, बारनु बंध कर दिदो अटले बंध थैलुगर, तो लेखकने बंदने आखो ये वली-वली अन्य बंध खरने जोई र बादवानी चेग्या। तो वह केवी रिते के जेम छोड़ेलु धन अने वेचाय गईयेलु धोर ये कोधार्ती बंधावा व्याकुड होय। ये वी रिते लेखक यां द्युखीचे। वेचाय गई हुँ दोर जेम, तलखे, कोधार छोड़ युदण, कोधार टले दोर ने बांधवानी चेग्या, नधन, पश्युओन, सम, एक साथे, दस पंदर होई, ते, तो चारे चार पंगतिनों भावार जोई है, कि लेखक यहां समझावे छे, कि गणा वर्षो पश्यु एन्हें वतन छोडवानों समय आयो, एले एना वतन ने इंदर जे वन हता, जे जन जे मांसो हता, जे डुंगर हती, जे नदिवो हती, जे खेतरो हता, कोतरो हता, ए जोवा मलिया, ये बधाने, आई यां लेखके, पोताना वतन थिये विदाए थाई छे, त्यारे एनने अन्ने आखो पाचु वळी-वळी ने जोवेचे, येन बंद थेहलू जे गरचे, येने जोया करेचे, के वी रिती है, के जैम छोडेलू दन, अन्ने वेचाय गेहलू दोर, ये कोधार्थी बंधावा व्याकोले, पोताना खीले आववा माटे उतावलूवा, ये वी रिती ह लेखक अईया उतावला बनेचे, ये जारपंतिनों भावार्ष्यों, के गणा वर्ष्यों पशी, जे गडिये लेखकने पोताना वन, जन, डुंगर, खेतर, कोतर, जोवा मलिया, ये बधाने वतंती विदाई थता छोडवा पडियाचे, लेखकने बनने आखो ये वारंब दुखी, छे, त्यार बाद मितलो, आगलनी पंक्ति वो जुए, केडी आगल जाय, पाय अवला केम करी उपडे, आखो जाय बराय, वाट तरूनी, काटाली, डाली, नडे, हैयू, उजरलाय, रक्त टश्या, फुटे, दिमेथी, जमे, आगे, वेकुर्थी, नदीनी हजिये आ आगलिओ, रमीन, लेखक पोताना वतन्नी अंदर, आवे छे, पोताना वतन प्रतिने खुबज प्रेम छे, ये लेखक कहे छे के केडी जाय, केडी आगल जाय, केडी, केडी एटले के पगे चालवानो रस्तो, केडी एटले के पगे चालवानो नानो रस्तो, पाय एटले पग, पाई एटले के पग, अवला, अवला एटले वांकू, अथवा आडू, अथवा उंधू, अवला एटले के वांकू, आडू, अथवा उंधू, अवलू एटले वांकू, आडू, अथवा उंधू, केमें करी उपडे, इल्ले वतन्नु घर छोडी, किडी तरफ आगल व पर लेखक कहे चे के पर पड़ अवला पड़ेचें। ए वत्तन तरफ जाये छे अनने वत्तन थे छोडवू गम्तु नथी ए बधाने केम करी ए महामेनते आगल उपडे छे केमे करी उपडे यले के महामेनते ए मान्ड मान्डे पग मुखी शके छे आगल वधी शके छे पहली पंती केडी आगल जाई पाय अवला केमे करी उपले लिखक पोताना वत्तननु घर छोडी केडी तरफ आगल वदेछे पड़ेना पग अवला पड़ेचे यहना वत्तन तरफ पाचा जायेचे एक केमे करीने महा मेनते अगल उपलेचे आखो जाय भराय, आखो भराय जवी, आखमा आसु आववा, आखो जाय भराय जवी, आखमा आसु आववा, वाट, वाट एटले के मार्ग रस्तो, वाट एटले के मार्ग अथवा रस्तो, तरू, तरू एटले के रुक्ष, तरू एटले के रुक्ष नी, काटाली डाली नड लेखक कहेचे, आखो जाय भराय वाट तरूनी काटाली डाली नडे, लेखक जेम आगय वदेचे, एम लेखक न आखोमा आसु भरायेचे, वाट तरूनी काटाली डाली नडे, लेखक जेम आगय वदेचे, एम लेखक न आखोमा आसु भरायेचे, वाट तरूनी काटाली डा रस्ते जत्ता रुक्ष्नी काटाली डाली नडे छे। ले खकनी आखो मां आस्वावी जाई छे वतानों वतन चोडवाती दुख थाय एतला माटे। पर पर पाली चोडवाती गुष्नी काटाली वत राथा माब शेम काटाली नडे तो खुब दुख थौँं वेदनाथी केरावुं। लेखकनु जे रदय छे अनेक वेदनावती केराई जाये छे। अन्य रक्ततश्या फुटे धिमेथी जमें। अन्य जाने लोईना टश्या फुटिया होय। अन्य य माती लोही जरे तें लेखकनु ये विदायनी वेदनाथी केराई उचे। अन्य लेखकने याने लोहीना टश्या फुटिया होय। अने एमाथी लोई जरतुए धिमे धिमे लोई निकलतु होई, एवो एना हैयानी अंदर विदायनी वेदनाथी खिरायूँँछे। अईयू उजरडाय रक्तट अश्या फुटे धिमे थी जमे। एटले के जाने लोहिनाट अश्या फुट्या होई, अने एमाथी तिरे दिरे लोई जरे एटले के निकलतु होई, तेम लेखकना हैयामा एवतन थी विदाय थवानी दुख थी एविदनाथी अनुडदै घेराय गयूँँचे। आगे वेकूर थी नदी हजी आंगली रमे। वेकूर, वेकूर यटले के नदीनी रेती, वेकूर यटले के नदीनी रेती, वेकूर यटले जाडी रेती होई, वेकूर के वाई, नदीना किनारे जाडी रेती होई, वेकूर यटले नदीनी रेती, आगे यटले दूर थी, हजी या आंगलिवो रमे, दूर नदीनी वेकुर्मा रेतीमा हजी लेखकनी आंगलिवो रमेच्छे, काल कि नानपणनी इंदर पोताना बचपन मा ये नदीनी रेतीमा रमता, ये आंगनाती रमता, एटले लेखकने याद आवेच्छे, अने येटले कहेच्छे, कि दूर नदीनी वेकुर्मा हजी आजेई आ आंगलिवो रमेच्छे, फरिवार मित्रो समझीलेए, केडी जाय पाई अवला केमे करी उपडे, आखो जाय भराय वाट तरूनी काटाई डाली नडे, लेखक पतानु वतननु घर छोडी अने पडे छे, एना वतन बनी पाचल पडे छे, ए महामेनते केमे करी नी आगल पग उपाडे छे, अईयू आखो जाय भराय वाट तरूनी काटाई डाली नडे, पोतानु वतन चुर्ता लेखक ने आखमा आशुआवी जाय छे, रस्ते जता रुक्ष्ने काटाई डाली डाली नडी रही चे, अईयू उजरडाय रक्त टश्या फुटे देमे थी जमे, आगे वेकुर्ती नदीनी हजी आ आँगली वो रमे, जाने लोही ना टश्या फुट्या होय, अने एमा थी लोही तिरे धिरे निकलतु होय, इउं वतन विदाय थी लेखक ने रद्धाई मा इव वेदनाथी खेराय उचे, अने आघेत लेके दूर वेकुर्मा तके नदीनी रेती मा हजी आजे लेखक नी आँगली वो रमेचे, तो चारेचार पंकती नो भावात, कि लेखक ए पोतानू घर छोडी, ये जे केडी पगे चालवानू जे रस्तो छे, ये केडी आगल-ागल जाये छे, पर लेखक नापग ए केडी पर आगल जवाने बडले पाचल पडेचे, कारण ये वतन छोडवानू दूख छे, ये लेखक नापग केमे करी उपडे, माहामेनत करी आगल तो वद्यचे, पर एनी आखोमा आसु आवी जाये छे, रस्ते चाले, तो रस्ते जता ज उक्षोनी एक काटाली डालो नडे, लेखक नापग एक रदीमा खुबज दूख थाये छे, अने जाने एक लोही नापश्या फुट्या होय, एम एमाथी लोही जरे छे, एम लेखक ने पोताना रदीनी अंदर आ विदायनी विदनानू दूख छे, दूर नदीनी रेतीमा अजी एनी आंगलिवो रमतियने देखाये छे, काके लेखक नूँ बालपण एत्या वितियलू छे, त्यार बदमित्रो आगलनी पंतियो जोई, चालो जीव, जवानू आगल, नहीं आ कालना वहेन मा, पाचा उपरवास शक्य वहुँ, पाचा पानी लुचो नेनना भारोल भुतनों शीरी वनपुशे, शा वेठिया चालू, साथे श्वान पूरी थता हद, हवे एनी पाच्छू जोँ, हवे लेखक पताना मन्ने मनावे छे, कि चालो जीव, जवानू आगल, नहीं आ कालना वहेन मा, काल एकले समय, काले एकले समय, आना वहेन मा एकले वही लेखक पताना मन्ने मनावे छे, कि चालो जीव, ए जीव, चालो, आपने आगल जवानू छे, आ कालना वहेन मा, वही गयलो समय, ए पाच्छू आववानो नती, चालो जीव जवानू आगल, नहीं आ कालना वहेन मा, एकले कि लेखक पताना मन्ने पताना जीवने मनावे छे आगल जवानू छे, आ काल ना वहन मा वही गेलो जे समय ए पाच्छो आववानो नथी, काल जे भुदकाल जे बनी गयो, यह वे पाच्छो बनवानू नथी, पाच्छा उपर्वास शक्य वेहवूं, पाणी लूच्छो नेनना, उपर्वास, ले अहीं गामनी बाहर नो वस् वात, कामना उपर्वास शवानू छे, लेखक कहे छे, कि फरी पाच्छा उपर्वास शवानू छे, ले गामनी उपर्वास शवानू दे, कि फरी पाच्छा उपर्वास शवानू छे, पाणी लूच्छो नेनना, नेनना एतले आखना, नेनना एतले कि आखना, पाणी लू शक्यवेहू पाणी लुचो नेनना। लेख कहे छे कि हे जियू चालो आपने आगल जवानू छे, आ कार्णा वहनमा वही गेलो समय ए पाचो आववानो नती, और फरी पाचा उपरवास जवानू छे, आखना आशुने लुची नाखो। लेख कहे छे कि हे जियू आगल पे आगल जवानू छे, आ कार्णा वहनमा नियंदर जे समय विति गयो ए पाचो आववानो नती, पारोल लए भुतनो शीरे वन कुच्छे शा वेठिया चालून, साथे स्वान पूरी थती हद हवे एने पाच्छू जवून। पारोल लए भुतनो शीरे वन कुच्छे शा वेठिया चालून, साथे स्वान पूरी थता हद हवी एने पाच्छा जवून। लेखक याँ पोताना मन्ने समझावेचे ये पारोल लए भुतनो शीरे, शीरे येटले के मस्तक पर, वन कुच्छे येले पूच्छिया विना, शो वेठिया, वेठियू येटले के वगर महनताना थी काम करना। तमे कोईनु काम करो, परन्तो तमने येनु काई वेतन्न मले, तो ये वेठ करावी केवाई, जैने आपने मफ़तमा काम करेवू येने कईये। ये लेखक कहेची, के बई विती गयला समयनों पारो, ये माथे लई, अने गुलामनी जेम पूच्छिया वगर चालवानूंँछे। पारो लई ये भुतनों शीरे वन पूच्छिय शा वेठिया चालूं। साथे स्वान, स्वान एटलेके कुत्रों। कुत्रों पन एपोतानी हद पूरी थता, एने पन त्यांथी पाचू वडी जवानूंछे। एपन एपोतानों साथ छोडी देशी। साथे श्वान पूरो थता हद हवी एने पाचा जवू। लेखक पताना मन्ने समझावेच्छे। कि बहें विती गेला समयनों भुत्कालनों एपारो एनोंचे बोज लई अने हवे गुलामनी जेम उच्छिया वगर चालवानूंछे। साथे कुत्रों जोडाएचे। पन वतननी हद पूरी थता एपन त्यांथी पाचू वडी जवानूंछे। एपन साथ छोडी देश। तो चारीजार पंक्तियों मित्रों समझीली है। लेखक पतना मन्ने समझावेicular चालोजी वानूं आगल Nun ही आकाल市 वहनमा ौपर्वाज शक्य वहूं। पाणी लूचो नेहनना पारोलाए भुत नोशीरे वनपुच्षे हवेठिया चालूं। साथे श्वान पूरी थता हद हवि एपस्छा वहुझ। लेखक पोताना मनने समझावेचे के ए जीव चालो आगल जवानूँचे कारणा वहनमा वही गयलो जे समय ए पाच्छो आववानो नथी फरी पाचा उपरवासमा जवानूँचे आखना आसुने लुची नाखो विति गयला समय नो भारो ए माथे लई अने गुलामनी जेम उच्छिया वगर चालवानूँचे साथे कुत्रो जुडायो एपन पोताना वतननी हद पूरी थता एने पन पाचा वळी जवानूँचे एपन साथ छोडी देशे त्यार बाद आघे खेतर जोव बेकर करी उचा मने वारती ए मारी ब्रह्मना रिशा शिशुने बोलावती बाहती आघे एटले के दूर थी खेतर ने जोव बेकर कर एटले के हाथ कर एटले शुन हाथ कर एटले हाथ वारती एटले अठकावती वार्ति येटले अटकावती ये मारी ब्रह्मना ब्रह्मना येटले के ब्रह्म ब्रह्मना येटले के ब्रह्म प्रांती रिसा येले के रिसाई गेल और रिसाई येटले के मन दुख थी नाराज थाई दुर जो रिसाई येटले के वू કે મનમા દૂક થતા એ નારાભ્ટ થઈને દૂરજ જતુઈ ત્યુ મનમા દૂક થઈ ને ણિસાે ગેલુએ शिसु शिसु एटले बालक बुलावती बाहती लेखक पोताना वतंथी दूर तो जाईचे पर लेखक ने भी ब्रह्मना थाईचे आगेदुर खेतर जोई बेकर उंचा करी मने वार्ती दूर थी खेतर जोचु त्यारे पोताना बन्ने हाथ उंचा करी और मने वार्ती होई, मने अटकावती होई ये मारी ब्रह्मना हती कि रिशाल शिश्यूने बोलावती ये मारी बाह हती आवह लेखक ने ब्रह्म थाय चे, लेखक ने जारे पताना बाह एफ बन्ने आत कुने उचा करी अने बुलावता होई एवह यान लेखक ने ब्रह्म थाय चे आगे खेतर जोववेकर उँचा मने वारती ए मारी ब्रह्मणा रिषाल शिशुने बोलावती बाहती लेखक कहेछे कि दूर थी खेतर जोवचु त्यारे बनने हाथ उँचा करी मने वारती अटकावती होई ए मारी ब्रह्मणा आती के रिषार शिशुने बोलावती इमारी बाहती तो मित्रो वतन थी विदाई थता आ कावयनी अंदर ये लेखक गणा वर्षो पशी ये पोताना वतन्ने अंदर जायेच चते जो के लेखक कामधंदे शेहरनी अंदर गई लायता अन्य हवी एक गणा वर्षो पशी पोताना वतर नियंदर आयवा एले गणा वर्षो पशी जे घडिये पशी पाच्छु जवन वाईवू एले जे घडिये जे वन, जन, एले मांसु, डुंगर, नदी, खेतर, कोतर, जोवा मलिया ए बधाने वतन्थी विदाई थता छोडवा लेखक ने पड़ेचे बे आखो पाची वाळी वाळी एनु बंध जे घर थेलू जे एन ए जोई रहेचे जेवी रिती ए कोई धन्थी, कोई पशु छुटू पड़ीगी वोई अनि वेचाई गेलू ढोर, ए पोताना कोठार, पोतानी गमानींदर, पोताना खीले, बंधावा माटे ए व्याकूर थेलू ओए एवा आया लेखक नू मन दास छे, दुखी छे तियार बादनी पंग्तिवो, वतन्थी घर छोडी, अनि केली जे रस्तो, ए आगल तरफ वदे चे लेखक आगल वदे चे, पन लेखक ना जे पग छे, इ अवला पडे चे आगल उपडतानी थी पोताना वतन तरफ हुगडे चे शेयर मा जवने बडले पोताना वतन तरफ आवे चे आखोमा आसु भराये चे, रस्ते जता रुक्ष्नी काटाली डाली ओ, एने नडे चे जाने लोहीना टश्या पुटिया होई, अनि एमाथी, लोही जरे एम, अहियों विदाईनी विदनाथी, खेरायूँचे लेखक दूर, नदीनी वेकूरलेके रेतीमा, जीर आजे आंगलियों फिरताय, इबालपणिन दे रमतावत, एवु लेखक ने लागे चे चालो जीव, आगल जवानू, नहीं आ कालना वहनमा अवे लेखक पोताना मनने, जीवने मनावेचे, कि आपने आगल जवानू छे आ कालना, आ समयनु जे विती गयलो जे समय छे, ए समय हवे पाच्छो आववानो न थी फरी पाचा उपरवास जवानू छे, लेके आगल वदवानू छे आकना आसुने लुची नाखो, विती गयलो समय नो भारो ए माथे लई, गुलामनी जेम उच्छिया वगर चालवानू छे साथे एक कुत्रो जोडाई छे, पन एपन पोताना वतननी हद, पूरी थता, एपन त्याथी पाच्छु वळी जवानू छे अनि एपन साथ छोडी देशे, लेखक दूर थी खेतर ने जुवे छे, तो त्यारी बनने पोताना हाथ उचा करती, लेखकने अटकावती होए, पाच्छी बोलावती होए, एवी लेखकने याद आवे छे के पोतानी बान न होए, एवी लेखकने ब्रमना हाती, के रिशा शिशुने बोलावती, एनि बाहती, एवी आ काव्यानी अंदर समझायोँचे, तो मित्रो आ काव्यानी अंदर वतन्थी विदाई थता, लेखकने जे दूख थाईचे, एना वतन्थी अंदर जे वस्तोजे रहेलीचे, एने जे छोडवे पडेचे, ए वातन्थी लेखकने थता कवी नी विदना, तमारा शब्दो मा वर्णवो, अथ्वा वतन्थी विदाई थता कवी नी ब्रह्मनाज, तेमनी विदनाने कई रीते घेरी बनावेचे, तो मित्रो आन जवाबचे, कि वतन्थी विदाई थता, एक कवी वन, जन, डुंगर, नदी, वननी कोतरो, खे पिरेने, आखोती वारंबार, मन भरीने, जोईलेचे, करने, बंध करीदेचे, तोर्ने पन, पोतानी कोधारनी मम्ता होईचे, तो कवीने, पोताना वतन नी केम न होई, वतन छोडी, आगल जवा पग उपडेचे, पन पग साथे, एनो साथ देता नथी, महा मेनती, तेम छता, एने, आगल तो जवान उच्छे, ए आगल वदे, तो रस्तामा रुक्ष्नी, काटाली, डाली, आडी आवेचे, तेम छता जवान उच्छे, एटले कवी कहेचे, के चालो जिव, पोताने, आश्वासन आपेचे, वही गेलो समय, आवे पाच्वावान नथी, उपर वास जवानूज छे, एटले आखना आशूने लुच्छी नाको, वितिगेला दिवसोनी यादोनो भारो माथे लई, गुलामनी जेम, आगल वदो, जुओ, आ कुत्रो पन वतननी स्विमा सुदीज, साथ आपशे, तेमने आभास थाये छे, के दूर जाने रि आमनाज तेमनी विद्राने घेरी बनावे छे, तो मित्रो अहीं आपडिया वतन्थी विदाई थता इकावियो पूरुण करिये छीए, मित्रो अहमवर्पनी अंदर तमारे शब्दार्थो अने स्वाध्याय, फेर भूकनी अंदर लखवानो छे